नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में आपको सिखाने वाला हूं ixigo app से आप irctc का account kaise create कर सकते हैं। तो दोस्तों आपको पता ही होगा कि अगर आप ऑनलाइन टिकट बुक करते हैं तो उसके लिए आपके पास एक irctc का user id और password होनी चाहिए, तब जाके आप यहां पे ट्रेन का टिकट बुक कर सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको स्टेप बाय स्टेप करके बताने वाला हूँ कैसे आप ixigo app से irctc का account क्रिएट करेंगे, यानी अपना account बनाएंगे। बस आपको इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखना होगा, तब समझ में आएगा। अगर आप इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देख लेते हैं तो मैं यहाँ पे आपको 100% गारंटी के साथ कहता हूँ, यहाँ पे आप ixigo app से अपना irctc का account बस पाँच मिनट के अंदर अंदर बना सकते हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, अगर वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको अपना मोबाइल का प्ले स्टोर ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद सिंपली यहाँ पे आपको क्या करना है, सर्च बार में आपको यहाँ पे टाइप करना है ixigo ट्रेन ऐप। यहाँ पे सर्च करेंगे। सर्च करने के बाद क्या करना है, आपको ixigo app को यहाँ पे इंस्टॉल कर लेना है। इस एप्लीकेशन का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, डायरेक्ट वहां से क्लिक करके इस एप्लीकेशन को वहां से भी इंस्टॉल कर सकते हैं। नहीं तो आप क्या करेंगे, प्ले स्टोर में आएंगे, यहाँ पे सर्च करेंगे ixigo ट्रेन ऐप, इस एप्लीकेशन को क्या करेंगे सिंपली आपको इंस्टॉल कर लेना। मैंने इस एप्लीकेशन को पहले से इंस्टॉल कर रखा है। इंस्टॉल करने के बाद क्या करना आपको सिंपली इस एप्लीकेशन को यहाँ पे आप ओपन कर लेंगे। जैसे आप यहाँ पे ओपन करेंगे, ओपन करने के बाद आपके सामने इसका इंटरफेस इस तरह से देखने मिलेगा। यहाँ पे आपको देखने मिलेगा ixigo, इस तरह से इंटरफेस देखने मिलेगा। तो सबसे पहले यहाँ पे आपको क्या करना, अपना लैंग्वेज चूज कर लेना है। यहाँ पे आपको हिंदी, मराठी, गुजराती बहुत सारा लैंग्वेज आएगा। तो सिंपली यहाँ पे आपको इंग्लिश पे क्लिक रहने देना है। यहाँ पे इंग्लिश पे क्लिक करने के बाद उसके बाद यहाँ पे आपको नीचे देखने मिलेगा कंटिन्यू। बस क्या करेंगे, सिंपली आपको इस कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह से इंटरफेस देखने को मिलेगा। तो गाइस यहाँ पे अपना ixigo app में इंटर करने के लिए, यानी लॉगिन करने के लिए यहाँ पे आपको तीन ऑप्शंस देखने को मिलेगा। एक तो enter mobile number, Facebook, Google. तो यहाँ पे आपको क्या करेंगे, सिंपली आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा इंटर मोबाइल नंबर। यहाँ पे क्या करेंगे, अपना मोबाइल नंबर यहाँ पे आपको टाइप करना। तो चलिए मैं यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर को टाइप कर लेता हूँ। यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर को सही सही टाइप करने के बाद उसके बाद यहाँ पे आपको नीचे देखने मिलेगा कंटिन्यू। बस क्या करेंगे, सिंपली आपको इस कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। जैसे कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद इस तरह से यहाँ पे अलाउ करने का ऑप्शन आएगा। बस क्या करेंगे, अलाउ पे क्लिक करेंगे। अलाउ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपने जो भी नंबर यहाँ पे टाइप किए होंगे यानी फिलअप किए होंगे, उस नंबर पर एक ओटीपी को सेंड किया जाता है। तो उस ओटीपी को यहाँ पे आपको फिलअप करना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं मेरे यहाँ पे ओटीपी आ चुका है। तो यहाँ पे मैं अपना ओटीपी को फिलअप कर लेता हूँ। यहाँ पे अपना ओटीपी को सही सही फिलअप करने के बाद उसके बाद यहाँ पे आपको देखने मिलेगा सबमिट। बस क्या करना आपको सिंपली इस सबमिट पे क्लिक करेंगे। जैसे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपके सामने इस तरह से यहाँ पे लोडिंग लेगा। लोडिंग लेने के बाद आपके सामने इसका इंटरफेस इस तरह से देखने मिलेगा। उसके बाद क्या करना है वो गाइस, यहाँ पे आपको देखने मिलेगा ऊपर साइड क्रॉस का आइकन। बस क्या करेंगे, सिंपली आपको इस क्रॉस में क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह से इंटरफेस देखने मिलेगा। यहाँ पे आप स्क्रीन में कहीं भी कहीं पे भी आप एक बार क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करेंगे आपके सामने यहाँ पे दो तीन बार अपना स्क्रीन पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह से इंटरफेस देखने मिलेगा। यहाँ पे आपको दो तीन बार क्लिक कर देना। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप फाइनली जो होता है आप यहाँ पे ixigo app में यहाँ पे लॉगिन कर चुके हैं। यहाँ तो दोस्तों यहाँ पे आप ixigo app में लॉगिन कर चुके हैं। लॉगिन करने के बाद उसके बाद यहाँ पे आपको irctc का user id और यहाँ पे आपको password को क्रिएट करना होगा। तो यहाँ पे अपना irctc का user id और यहाँ पे अपना password बनाने के लिए सिंपली आपको यहाँ पे नीचे देखने मिलेगा प्रोफाइल। बस क्या करना आपको इस प्रोफाइल पे क्लिक करेंगे।
जैसे प्रोफाइल में क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपके सामने इस तरह से यहाँ पे इंटरफेस देखने को मिलेगा। यहाँ पे आपका मोबाइल नंबर आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पे अपना irctc का account क्रिएट करने के लिए, अपना account बनाने के लिए आपको यहाँ पे थर्ड नंबर में देखने मिलेगा लिंक your irctc account. बस क्या करना आपको simply link your irctc account पे क्लिक करेंगे। जैसे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको फिर से थर्ड नंबर में देखने मिलेगा रजिस्टर ऑन irctc। बस क्या करें आप रजिस्टर ऑन irctc पे क्लिक करेंगे। जैसे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद आपके सामने इसका इंटरफेस इस तरह से देखने मिलेगा। तो गाइस यहाँ पे आपको देख, देखने मिलेगा ऊपर side user ID three to ten character, यानी आपको यहाँ पे तीन से लेकर दस तक अपना user id यहाँ पे आपको बनाना होगा। यानी आप अपने मनपसंद का यहाँ पे आप user id अपना irctc account के लिए अपना user id बना सकते हैं। तो गाइस यहाँ पे आपको ध्यान रखना है, आप जब भी अपना user id बनाएंगे यहाँ पे आपको स्पेशल बनाना है, सबसे हट के बनाना है। जैसे आपका नाम जो भी हो, जैसे मैं आपको यहाँ पे दिखा रहा हूँ, जैसे सूरज लिख कर दिखा रहा हूँ, सूरज लिख के दिखा रहा हूँ, और यहाँ पे सूरज लिखने के बाद यहाँ पे आपको टाइप करेंगे तो यहाँ पे देखेंगे जो कि ये user id अवेलेबल नहीं है। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, स्पेशल यहाँ पे आपको ऐड करना है। जैसे यहाँ पे कुछ नंबर यहाँ पे ऐड करके दिखा रहा हूँ, जैसे यहाँ पे कुछ नंबर ऐड किया हूँ, ऐड करने के बाद गाइस यहाँ पे देख सकते हैं जो कि ये irctc अवेलेबल है। यहाँ पे देख सकते हैं ग्रीन कलर का आपको यहाँ पे देखने मिल जाएगा, ये अवेलेबल है। तो गाइस यहाँ पे आपको ध्यान रखना है, आपका जो irctc यहाँ पे आप आईडी बनाएंगे, यहाँ पे आप कुछ स्पेशल बनाना है। जैसे मैं आपके सामने यहाँ पे फिलअप करके दिखा रहा हूँ, यहाँ पे आपको कुछ स्पेशल बनाएंगे। जैसे मैं आपको देख सकते हैं गाइस मैं स्पेशल बनाया, उसके बाद यहाँ पे देखेंगे ये अवेलेबल है। तो इस तरह से आपको क्या करेंगे, यहाँ पे अपना irctc user id डालेंगे। user id डालने के बाद उसके बाद गाइस आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको नीचे देखने मिलेगा ईमेल आईडी। यहाँ पे क्या करेंगे, आपको यहाँ पे आपको एक ईमेल आईडी आपको डालना है होगा। यानी आपको यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ पे पहले से एक ईमेल आईडी डाला हुआ था, यहाँ पे क्या करेंगे इसको क्लियर कर लेंगे। क्लियर करने के बाद यहाँ पे आपको एक ईमेल आईडी डालना होगा, आपको वही ईमेल डालना होगा जो आपके पास अवेलेबल होगा, क्योंकि उस पर एक ओटीपी को सेंड किया था। तो यहाँ पे आपको सही सही अपना ईमेल आईडी यहाँ पे डालना होगा। तो चलिए मैं यहाँ पे अपना एक ईमेल आईडी को यहाँ पे टाइप कर लेता हूँ। यहाँ पे अपना ईमेल आईडी को सही सही टाइप करने के बाद उसके बाद यहाँ पे आपको आपका मोबाइल नंबर देखने को मिल जाएगा नीचे। यहाँ पे पहले ऑलरेडी पहले से फिलअप रहता है, यहाँ पे आपको देख सकते हैं यहाँ पे मेरा मोबाइल नंबर देखने को मिल रहा है। उसके बाद गाइस यहाँ पे आपको नीचे देखने को मिलेगा सिक्योरिटी क्वेश्चन। यहाँ पे क्या करेंगे आप यहाँ पे देखने को मिलेगा नीचे सिक्योरिटी क्वेश्चन। आपको क्या करना है, आपको सिंपली यहाँ पे आपको क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको एक क्वेश्चन टाइप करना है, यानी आपको एक क्वेश्चन चूज करना है। ये क्वेश्चन कब काम आता है, जब भी आप अपना irctc का भविष्य में आप अपना irctc का user id और password भूल जाएंगे तो यही आप यहाँ पे क्वेश्चन डाल के और इसका आंसर डाल के अपना irctc का user id और password पता कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको बहुत सारा देखने मिल जाएगा। इनमें से आपको जो भी क्वेश्चन आपको यहाँ पे समझ में आए तो अपने अनुसार यहाँ पे चूज करेंगे। यहाँ देख सकते हैं what is your pet name, what is your name of first school, what is your child friend, यहाँ पे आपको देखने मिलेगा। यहाँ पे देखेंगे what's your father's middle name, यहाँ पे आपको बहुत सारा ऑप्शन देखने मिल जाएगा। तो यहाँ पे आप देखेंगे जो भी आपको चूज करना है, जैसे मैं यहाँ पे चूज करने वाला हूँ who was your child childhood hero, यहाँ पे अपने अपने अनुसार यहाँ पे चूज करेंगे। चूज करने के बाद उसका आंसर भी देना है गाइस। यहाँ पे आप क्या करेंगे, यहाँ पे आपको देखने मिलेगा नीचे उसका आंसर, यहाँ पे देखेंगे इंटर your security answer, यहाँ पे क्या करेंगे उसका आंसर भी यहाँ पे आपको देना है। जैसे मैं आपको देता हूँ यहाँ पे कुछ भी यहाँ पे देखता हूँ, यहाँ पे अपने अनुसार यहाँ पे क्या करेंगे आप कुछ भी दे देंगे। यहाँ पे जैसे मैं आपको यहाँ पे देता हूँ, इस तरह से अपना टाइप करेंगे। यहाँ पे अपना आंसर भी इसको दे देना। आंसर देने के बाद क्या करना आपको यहाँ पे नीचे देखने मिलेगा सेलेक्ट लैंग्वेज, यहाँ पे ऑटोमेटिक पहले से इंग्लिश सेलेक्ट रहता है। इंग्लिश सेलेक्ट करने के बाद गाइस यहाँ पे आपको देखने मिलेगा नीचे प्रोसीड। बस क्या करना आपको सिंपली इस प्रोसीड में आपको क्लिक करेंगे। जैसे प्रोसीड में क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद आपके सामने इसका इंटरफेस इस तरह से देखने मिलेगा। यहाँ पे आपको क्या करना गाइस, यहाँ पे आपको देखने मिलेगा फर्स्ट नेम, यानी आपका जो भी नेम होगा यहाँ पे क्या करेंगे फर्स्ट नेम डालेंगे। जैसे नाम आपका सूरज है तो यहाँ पे सूरज डालेंगे। उसके बाद यहाँ पे आपको नीचे देखने मिलेगा लास्ट नेम, यहाँ पे क्या करेंगे अपना कुमार डालेंगे। तो यहाँ पे अपना फर्स्ट नेम और लास्ट नेम टाइप करेंगे। उसके बाद यहाँ पे आपको नीचे देखने मिलेगा जेंडर, यानी आपको यहाँ पे चूज करना है। अगर आप मेल है तो मेल पे क्लिक करेंगे, अगर आप फीमेल है तो फीमेल पे क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे आपको नीचे देखने मिलेगा मैरिटल स्टेटस, यानी आप मैरिड हैं तो हमें मैरिड पे क्लिक करेंगे, अगर आप अनमेरिड हैं तो अनमेरिड में क्लिक करेंगे, यानी आप शादीशुदा है तो शादीशुदा में क्लिक करेंगे, अगर नहीं है तो यहाँ पे नहीं क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको नीचे देखने मिलेगा डेट ऑफ बर्थ, यानी आपको क्या करना है, आपको यहाँ पे अपना date of birth fill up करना है। तो गाइस यहाँ पे आपको ध्यान रखना है, अगर आप यहाँ पे अठारह साल से ऊपर हो गए तो आप यहाँ पे अपना अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं। अगर आप अठारह साल से नीचे हैं तो यहाँ पे आप अपना अकाउंट क्रिएट नहीं कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको ध्यान रखना है। तो यहाँ पे अपना क्या करेंगे, अपना date of birth fill up करेंगे। यहाँ पे आपको कैलेंडर देखने मिल जाएगा, इस कैलेंडर से चूज करके अपने अनुसार यहाँ पे क्या करेंगे अपना डेट ऑफ बर्थ को यहाँ पे आपको फिलअप करना है। तो चलिए मैं यहाँ पे अपना डेट ऑफ बर्थ को फिलअप कर लेता हूँ। यहाँ पे अपना डेट ऑफ बर्थ चूज करने के बाद उसके बाद क्या करना है, यहाँ पे आपको ओके पे क्लिक करेंगे। ओके पे क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पे देख सकते हैं मेरे यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे ऑटोमेटिक फिलअप हो चुका। उसके बाद गाइस यहाँ पे आपको देखने मिलेगा सेलेक्ट योर ऑक्यूपेशन, यानी आपको यहाँ पे ऑक्यूपेशन लगेगा कि आप यहाँ पे क्या करते हैं। यहाँ पे क्या करेंगे, इसमें इसमें क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको चूज करना आप क्या है, गवर्नमेंट है, पब्लिक है, प्राइवेट है, प्रोफेशनल है, सेल्फ एम्प्लॉयड, स्टूडेंट, जो भी आप अपने अनुसार यहाँ पे चूज करेंगे। अगर आप स्टूडेंट है तो यहाँ पे क्या करेंगे, आपको स्टूडेंट पे क्लिक करेंगे। स्टूडेंट पे क्लिक करने के बाद उसके बाद यहाँ पे आपको नीचे देखने मिलेगा प्रोसीड। बस क्या करेंगे, सिंपली आपको इस प्रोसीड में क्लिक करेंगे। जैसे आप यहाँ पे प्रोसीड में क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद आपके सामने इसका इंटरफेस इस तरह से देखने को मिलेगा। उसके बाद गाइस यहाँ पे आपका कंट्री जो होगा यहाँ पे आपका ऑटोमेटिक पहले से फिलअप रहता है। उसके बाद यहाँ पे क्या करेंगे, आपको यहाँ पे अपना पिन कोड टाइप करना है। यहाँ पे देख सकते हैं पिन कोड का ऑप्शन है। यहाँ पे क्या करेंगे, सिंपली अपना पिन कोड टाइप करेंगे। यहाँ पे अपना पिन कोड टाइप करने के बाद उसके बाद यहाँ पे आपको नीचे देखने मिलेगा एड्रेस। यहाँ पे क्या करेंगे, जहाँ भी आपका एड्रेस होगा यहाँ पे क्या करेंगे, सिंपली अपना एड्रेस टाइप करना है। यहाँ पे आपका जो भी एड्रेस होगा यहाँ पे सिंपली अपना एड्रेस टाइप करेंगे। एड्रेस टाइप करने के बाद उसके बाद यहाँ पे आपका ऑटोमेटिक यहाँ पे आपका सिटी ले लेगा। उसके बाद आपका यहाँ पे पोस्ट ऑफिस जो आपका यहाँ पे ऑटोमेटिक यहाँ पे ले लेता है। यहाँ पे अगर आपका पोस्ट ऑफिस यहाँ पे गलत आता है तो सिंपली क्या करेंगे, यहाँ पे अपना चूज करेंगे, यहाँ पे अपना पोस्ट ऑफिस यहाँ पे चूज कर सकते हैं। जो जहाँ भी आपका पोस्ट ऑफिस होगा यहाँ पे क्या करेंगे, अपने अनुसार इसको पोस्ट ऑफिस में चूज कर सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पे अपना एक पोस्ट ऑफिस में चूज कर लेता हूँ। चूज करने के बाद गाइस यहाँ पे देख सकते हैं बहुत सारा पोस्ट ऑफिस आ रहा है, तो अपने अनुसार यहाँ पे अपना पोस्ट ऑफिस चूज करेंगे। पोस्ट ऑफिस चूज करने के बाद उसके बाद यहाँ पे आपको नीचे देखने मिलेगा प्रोसीड। बस क्या करेंगे, सिंपली आप प्रोसीड पे क्लिक करेंगे। जैसे प्रोसीड में क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद इस तरह से लोडिंग लेगा। लोडिंग लेने के बाद आपके सामने इस तरह से इंटरफेस देखने को मिलेगा। यहाँ पे आपको देखने मिलेगा ऊपर side account verification pending for email ID, आपका इतना ईमेल आईडी में आपका ओटीपी जाएगा और यहाँ पे आपका जो मोबाइल नंबर होगा इस मोबाइल नंबर पर आपका ओटीपी जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे प्लीज इंटर ओटीपी सेंड, यानी आपका यहाँ पे ईमेल आईडी देखने मिलेगा। यहाँ पे क्या करेंगे, आपका ईमेल आईडी में आपका ओटीपी को सेंड किया था, उस ओटीपी को यहाँ पे आपको फिलअप करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको देखने मिलेगा प्लीज इंटर ओटीपी सेंड, यानी आपका यहाँ पे मोबाइल नंबर देखने मिलेगा। इस मोबाइल नंबर वाला ओटीपी को यहाँ पे फिलअप करेंगे और यहाँ पे आपका जो ईमेल आईडी का ईमेल आईडी में जो ओटीपी आता है उस ओटीपी को यहाँ पे फिलअप करना है। तो चलिए मैं अपना सबसे पहले अपना ईमेल आईडी यहाँ पे चेक करता हूँ, मेरा ईमेल आईडी में यहाँ पे ओटीपी आया है कि नहीं आया। तो गाइस मैं अपना ईमेल आईडी को रिफ्रेश कर लेता हूँ। यहाँ पे रिफ्रेश करने के बाद गाइस यहाँ पे देख सकते हैं मेरा यहाँ पे एक ओटीपी आ चुका है। यहाँ पे क्या करेंगे, अपना यहाँ पे इसको ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद गाइस यहाँ पे देख सकते हैं मेरा यहाँ पे ओटीपी आ चुका है। तो दोस्तों यहाँ पे आपको देखने मिल जाएगा आपका ओटीपी। यहाँ पे आपका जो ईमेल आईडी में जो आपका ओटीपी आया है, यहाँ पे देख सकते हैं your email ID verification OTP code is इतना इतना, यानी आपका यहाँ पे ओटीपी देखने मिल जाएगा। इसी ओटीपी को आपको वहां पे फिलअप करना है। ओटीपी फिलअप करने से पहले यहाँ पे आपको ध्यान रखना है, आपका जो irctc का user id है और password है यहाँ पे आपको देखने मिल जाएगा। यहाँ पे आप देखेंगे your user id is इतना इतना, उसके बाद यहाँ पे आप नीचे देखेंगे your password is इतना इतना, यानी आपका यहाँ पे रेड कलर में आपका यहाँ पे user id और यहाँ पे आपको रेड कलर में आपको password देखने मिल जाएगा। बस क्या करेंगे, सिंपली आपको इस user id को, इस password को क्या करना, अपना कॉपी में या कहीं सेफ जगह में क्या करेंगे आपको लिख के रख देना है। तो या क्या करेंगे इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। यहाँ पे देखेंगे your user id और your password, यानी आपको यहाँ पे अपना user id और password यहाँ पे सक्सेसफुली आपका irctc का क्रिएट हो चुका है। तो यहाँ पे चलिए मैं अपना ओटीपी को वहाँ पे फिलअप करता हूँ। आपको यहाँ पे सही सही फिलअप करना है। तो चलिए मैं अपना ओटीपी को पहले ईमेल आईडी वाला ओटीपी को यहाँ पे फिलअप करता हूँ। तो चलिए अपना ओटीपी को सही सही फिलअप कर लेता हूँ। यहाँ पे अपना ईमेल आईडी का ओटीपी फिलअप करने के बाद उसके बाद यहाँ पे आपको नीचे देखने मिलेगा प्लीज इंटर द ओटीपी सेंड, यानी आपका मोबाइल नंबर में जो ओटीपी आया होगा उस ओटीपी को यहाँ पे आपको फिलअप करना है। यहाँ पे मेरा मोबाइल नंबर पे भी ओटीपी आ चुका है, मैं अपना ओटीपी को फिलअप करता हूँ। यहाँ पे अपना ओटीपी को सही सही क्या करेंगे, फिलअप करेंगे। यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर और यहाँ पे अपना ईमेल आईडी का दोनों ओटीपी को सही सही फिलअप करने के बाद उसके बाद यहाँ पे आपको देखने मिलेगा नीचे वेरीफाई अकाउंट। बस क्या करेंगे, सिंपली आपको इस वेरीफाई अकाउंट पर क्लिक करेंगे। जैसे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह से इंटरफेस देखने मिलेगा, your account has been verified successfully, now you can continue with the booking, यानी आपके यहाँ पे सक्सेसफुली आपका अकाउंट यहाँ पे आपका क्रिएट हो चुका है। तो दोस्तों इस तरह से बड़ी आसानी से ixigo app से अपना irctc का account क्रिएट कर सकते हैं, यानी अपना अकाउंट बना सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो पसंद है, वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए। अगर इस तरह का हेल्पफुल जानकारी और लेना चाहते हैं चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब करिए। अगर आपको कुछ पूछना हो, कुछ क्वेरीज हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। जय हिंद, जय भारत।